Friends, welcome to YouTube channel Fintech. Fintech channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें ताकि आपसे इस तरीके का कोई भी क्वालिटी कंटेंट मिस ना होने पाए। दोस्तों, इसके अलावा हमारा एक टेलीग्राम चैनल है जिसको आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ मैं आपको लाइव मार्केट न्यूज़ से अपडेटेड रखता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 30 सितंबर को CDSL ने अपने नंबर जो है पोस्ट किए हुए हैं। तो आइए हम एक बार उसको रिव्यू कर लेते हैं कि CDSL के रिजल्ट कैसे रहे, क्या उसमें हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है, और इसके बाद हम उसमें टेक्निकल एनालिसिस करके ये भी देखेंगे कि उसमें क्या बाइंग लेवल्स इमर्ज होके आ रहे हैं। तो अगर यहाँ पे हम टोटल इनकम की बात करें 30 सितंबर, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सारी वैल्यूज़ हैं वो लाख रुपीज़ में दी हुई हैं। तो यहाँ पे अगर हम इनकम की बात करें तो आप इनकम यहाँ पे देख सकते हैं लगभग 16,515 लाख रुपए हमें देखने को मिल रहा है। वहीं अगर सेम क्वार्टर प्रीवियस ईयर की बात करें तो दस लाख एक सौ सोलह, एक सौ सोलह लाख रुपए जो है हमें प्रीवियस क्वार्टर में देखने को मिल रहे हैं। Same quarter last financial year में देखने को मिला। तो आप देख सकते हैं एक अच्छा उछाल हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एक अच्छी ग्रोथ हमें ईयर ऑन ईयर वाइज देखने को मिल रही है। वहीं अगर प्रीवियस क्वार्टर से कंपेयर करें तो आप देखेंगे कि प्रीवियस क्वार्टर के भी कंपैरिजन में एक अच्छा हमें ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। दोस्तों, इसके बाद हम अगर इनके एक्सपेंसेस की बात करें तो आप एक्सपेंसेस यहाँ पे देख सकते हैं, एक्सपेंसेस भी बढ़ते हुए से दिख रहे हैं। नो डाउट सारी कंपनियों के एक्सपेंसेस इस बार बढ़ते हुए से दिखे हैं। यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं लगभग पाँच हज़ार लाख रुपए जो है तो इनके एक्सपेंसेस इस क्वार्टर में हमें देखने को मिले, जबकि सेम क्वार्टर प्रीवियस ईयर की बात करें तो वहाँ हमें तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस लाख रुपए एक्सपेंसेस देखने को मिले थे और प्रीवियस क्वार्टर की बात करें तो वहाँ चार हज़ार पाँच सौ उन्नीस लाख रुपए हमें जो है तो एक्सपेंसेस प्रीवियस क्वार्टर में देखने को मिले थे। अब इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें कि इनका क्या इम्पैक्ट जो है पड़ा है नेट प्रॉफिट में, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि नेट प्रॉफिट जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। वहाँ आप देखेंगे कि इनके नेट प्रॉफिट लगभग 8,606 लाख रुपए हमें देखने को मिलते हैं। वहीं अगर प्रीवियस क्वार्टर में देखें तो 6,399 लाख रुपए नेट प्रॉफिट देखने को मिले और सेम क्वार्टर प्रीवियस ईयर की बात करें तो वहाँ हमें लगभग चार हज़ार आठ सौ छियासी लाख रुपए net profit same quarter last financial year में देखने को मिले। तो दोस्तों, अगर हम यहाँ पे अर्निंग पर शेयर की बात करें तो आप देख सकते हैं कि same quarter last financial year में चार रुपये सड़सठ रुपये सड़सठ पैसे अर्निंग पर शेयर हमें देखने को मिले थे। ईपीएस प्रीवियस क्वार्टर की बात करें तो वहाँ हमें छः रुपये ग्यारह पैसे देखने को मिले थे और इस क्वार्टर की बात करें तो आप देख सकते हैं आठ रुपये बाईस पैसे हमें देखने को मिल रहे हैं। तो चाहे आप ईयर ऑन ईयर देख लें, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देख लें, इस कंपनी ने ज़बरदस्त ग्रोथ दिखाई है। तो दोस्तों, यहाँ पर अगर हम इनके फाइनेंशियल परफॉर्मेंस का एक बार हाईलाइट जो है तो वो देखें तो आप देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर अगर हम जो देखें तो इनके जो नेट प्रॉफिट थे लगभग 76% से यहाँ पे उछलते हुए हमें देखे हैं। और यहाँ पे अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो वहाँ पे भी लगभग हमें 34% का जो ग्रोथ है वो नेट प्रॉफिट में देखने को मिल रहा है। तो ये एक बहुत ही अच्छे रिजल्ट CDSL ने पोस्ट किए हैं। एज एक्सपेक्टेड यही एक्सपेक्टेशन थी।
रीज़न ये था कि देखिए, मैंने अपनी पिछली वीडियो में बार बार ये इस चीज़ को मेंशन किया है कि इनके जो चार करोड़ यहाँ पे Demat अकाउंट जो है तो वो जुलाई तक यहाँ पे देखने को हमें मिले थे न्यू Demat अकाउंट। तो दोस्तों, जितने ज़्यादा यहाँ पे Demat अकाउंट खुलते हुए दिखेंगे उतना ही इनका जो डीपी चार्जेस है, जितने ज़्यादा उन Demat अकाउंट में ट्रांजैक्शन होगा वो डीपी चार्जेस इनके बढ़ते जाएंगे। जितना ये उन Demat अकाउंट में सेटलमेंट का, ट्रांजैक्शन का जो भी एक्टिविटी करेंगे उसका इनका चार्ज जो है बढ़ता जाता है। तो कुल मिला के जितने Demat अकाउंट बढ़ते जाएंगे उतना ही अच्छा बेनिफिट जो है तो cdslshare को देखने को मिलेगा। वहीं अगर इस क्वार्टर की बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि 68 लाख Demat अकाउंट जो है तो इस क्वार्टर में हमें खुलते हुए दिखे हैं, जो कि हाईएस्ट एवर क्वार्टरली एडिशन था अब तक का cdslshare का। और दोस्तों, अगर मैं इसके ग्रोथ की बात करूं तो आपको मैं यहां बता देना चाहता हूं, अभी भी अगर इंडिया में देखा जाए तो लगभग सिर्फ जितनी भी पॉपुलेशन है उसके दो परसेंट पॉपुलेशन ही जो है तो इक्विटी में यहाँ पे ट्रेड करती हुई आपको दिखाई देगी, चाहे ट्रेड करते हुए दिखाई दे या इन्वेस्टमेंट करते हुए दिखाई दे। कुल मिला के सिर्फ दो परसेंट पॉपुलेशन का ही यहाँ पे इक्विटी में आपको पेनिट्रेशन जो है देखने को मिलेगा। वहीं अगर यूएस जैसी डेवलप्ड कंट्री की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ आपको 55 परसेंट जो है तो इक्विटी में उनका पेनिट्रेशन देखने को मिलता है, लगभग 50 से 55 परसेंट। तो ये नंबर जो है तो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में आने वाले टाइम में आपको बढ़ता हुआ दिखेगा। रीज़न ये है कि कंट्री अभी भी डेवलपिंग फेज में है। फाइनेंशियल अवेयरनेस के बारे में अगर मैं बताऊं तो आपको बहुत सारी फाइनेंशियल अवेयरनेस लोगों में अभी बाकी है, उसको अनलॉक करना बाकी है। लोग जैसे जैसे इन चीज़ों के बारे में जानेंगे, Demat अकाउंट आप देख रहे हैं जिस तरीके से यहाँ खुलते हुए दिख रहे हैं, आगे आने वाले टाइम में ये Demat अकाउंट चार नहीं चालीस करोड़ भी आपको देखने को मिलेगा। तो उस हिसाब से मुझे लगता है आने वाले चार से पाँच सालों में एक ज़बरदस्त ग्रोथ जो है cdslshare में देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों, यहाँ पे अगर हम इनके टेक्निकल चार्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं आरएसआई जो है यहाँ पे 52 चल रहा है और एक बहुत ज़बरदस्त रिटर्न जो है तो आप देख सकते हैं यहाँ एक साल में कंपनी ने दिया हुआ है। इतनी ज़्यादा यहाँ पे तेज़ी देखने को मिली थी जिसकी वजह से इसको एएसएम की लिस्ट में डाल दिया गया था। फिलहाल एएसएम की लिस्ट में है और मेरे हिसाब से मैंने कई बार वीडियो बनाया है कि इस एएसएम लिस्ट का यहाँ पे हमें फ़ायदा उठाना चाहिए, क्योंकि एएसएम की लिस्ट में आने के बाद यहाँ वॉल्यूम में काफ़ी ज़्यादा हमें ड्रॉप डाउन देखने को मिला था, जिसकी वजह से यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम ज़्यादा बढ़ते हुए से नहीं दिखाई दिए हैं और यही वजह है कि इसमें हमें बहुत ज़्यादा तेज़ी जो है तो देखने को नहीं मिली है। तो दोस्तों, मैंने इसको अपने वीडियो में पिछले दो तीन बार कवर किया हुआ है और बार बार मैं बोलता गया हूँ कि करंट मार्केट प्राइस पर ले लें। इस जिस तरीके के cdslshare ने इस बार रिजल्ट पोस्ट किए हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड है कि ये कल की डेट में आ, हो सकता है जब मार्केट खुलेगा अगले ट्रेडिंग सेशन में तो वहाँ पे ये अपर सर्किट लगाता हुआ आपको दिख जाए। अगर ये आपको करंट मार्केट प्राइस में मिलता है मार्केट की प्रेशर की वजह से, तो मेरे हिसाब से वहाँ पे एकदम बाई है।
अभी भी आप इसको 1350 पर ले सकते हैं। अगर इसके फर्दर सपोर्ट की बात किया जाए तो 1250 और 1150 इसका सपोर्ट हमें देखने को मिलता है। जिनके पास ये स्टॉक ऑलरेडी है वो इन लेवल्स पर यहाँ पे आप एसआईपी कर सकते हैं। नो डाउट आने वाले टाइम में जब ये एसएम लिस्ट से भी बाहर होगा तो ज़बरदस्त यहाँ पे आपको एक बार फिर से ये रैली करता हुआ एक बार दिखेगा। जो लोग ये स्टॉक नहीं लिए हुए हैं वो आराम से यहाँ पे टू थ्री और टू इस टू थ्री और थ्री इस टू फाइव का फंडा अपना सकते हैं। दो स्टॉक आप यहाँ पे ले लीजिए अगर आपके पास दस स्टॉक लेने की कैपेसिटी है। फर्दर तीन स्टॉक अगर डाउन साइड आता है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और फर्दर फाइव स्टॉक अगर ये यहाँ इस लेवल पे आपको देखने को मिलता है तो वहाँ पे फाइव स्टॉक आप और ऐड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप दस रुपये पचास रुपये का नज़रिया मत रखिए। मैं आपको बता रहा हूँ कंपनी में आने वाले टाइम में और ये जिस बिज़नेस में है इक्विटी मार्केट एनएसई एनएसई का बिज़नेस कभी ख़त्म नहीं होने वाला है। तो आप यहाँ पे जो है तो मेरे हिसाब से कम से कम तीन से पाँच साल का जो है तो लॉन्ग टर्म का एक विजन रखिए, क्योंकि आने वाले टाइम में मुझे लगता है विद इन वन ईयर अगर ये एस एम लिस्ट से बाहर होता है तो आपको दो हज़ार का टारगेट तो बड़े आराम से देखने को मिल जाएगा। अगर यहाँ पे ये आप दो, तीन से पाँच साल के लिए रुक जाते हैं तो हो सकता है इसके टारगेट आपको और भी ज़्यादा बड़े यहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं, लगभग पाँच हज़ार और शायद हो सकता है कि दस हज़ार भी देखने को मिल जाए जिस तरीके का आपको यहाँ पे ग्रोथ दिखाई पड़ रहा है। सो दोस्तों there is the end of this video. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपका हर एक सब्सक्रिप्शन मुझे मोटिवेट करता है इस तरीके का क्वालिटी कंटेंट आपके साथ शेयर करने के लिए। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो फिर किसी और वीडियो में मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ। Till then tata bye bye.